दोस्तों हमारी application महाविद्या Economics School के माध्यम से हम UGC Net, PGD Economics, Assistant Professor, CUET, PG Economics, इसके अलावा Economics Optional जैसे तमाम courses प्रोवाइड कराते हैं, इनके जो PDF notes से वो आपको हमारी application में free of post मिलेंगे, ताब हमारी application महाविद्या Economics School जब डाउनलोड कर लें जून 2019 में एक question आया था, जिसमें आपसे पूछा गया था कि इसमें किस प्रणाली के अंतरगत केंद्री बैंक विविद रूप में या अधिकार प्राप्त है, कि वो सरकारी प्रतिबूतियों के बदले एक नियत मात्रा में मुद्राय जारी कर सकता है, और किसी भी अधिकता के बदले सुन चांदी रखनी पड़ती है, तो कई सारे options आपको दिये हुए, जिसमें से सही option क्या है वो आपको चूज करना है, यानि कि नोट जारी करने की प्रणालियों के बारे में आपको इस वीडियो के माध्यम से समझानी के कूसिस करेंगी, तो इस question के ओपर हम तरीके से आप कह सकते हो, इस विरस्ता में केंदरी बैक बिना किसी रिजर्व के, बिना किसी सोने के, बिना किसी चांदी के नोट चाप सकती है, और अगर एक सीमा तक, ऐसा नहीं कि अल्लिम्टेड एक सीमा तक, और उसके बाद अगर नोट चापने तो उसको 100% रासी अगर कोई भी बैंक 10,000,000,000 रुपे तक नोट चापती है, तो उसको कुछी भी तरीके का रिजर्व रखनी के अफशक्ता नहीं है, लेकिन उसके बाद अगर उसको पैसे चापने है, माले 100 करोड रुपे और चापने है, तो उसको उतने ही पैसे का गोल्ड या सिल्वर र रजर्व बैंक है, किसी भी डेस की केंद्री बैंक है, उसको या अधिकार है, कि वह एक निश्बिस सीमा तक करेंसी जारी कर सकती है, उसके लिए उसके बाद आधिक्तम सीमा परड़ाली मैक्सिमम लिमिट सिस्टम, इस परड़ाली में 1908 तक फ्रांस में परिच्चन दिश इस प्रडाली में राज बिना किसी रेजर्व के उपरी सीमा तक करनसी जारी कर सकता है और उसके बाद अगर करनसी जारी करता है तो उसको अब वहां की जो पालेमेंट है वैदानिक अनुमती उनको लेने पड़ेगी है। यानि कि जैसे केंद्री बैंक है, तो केंद्री बैंक क्या कर सकती है, दसलाख रुपे तक का नोट बिना किसी रिजर्व के चाप सकती है, उसके बाद विएकर उसे नोट चापने तो किसी रिजर्व की आवशिक्ता नहीं है, हलाके उसको क्या करना पड़ेगा, जो केंद्री वहां से उनको पर्मिशन लेनी पड़ेगी जो प्रॉपर पर्मिशन के बाद जितना मरजी नोट चाप सकते हैं इसके अलावा तीसरा है अनुपातिक रिजर्प रडाली जो है वह विश्चित अनुपात में सोने तक सरकारी प्रितिवूतियों में तो पचीस करोड आपको गोल्ड के रूप में या अनुपातिक रिजर्प रडाली और नियुनतम रक्षित प्रडाली यह इंडिया में लागू है इंडिया में इस प्रडाली को 1956 के बाद लागू कर दिया गया था इस प्रडाली में स्वणा और विदेशी मुद्रा का एक न तो दोस्टों करोड का नियुन तरम रिजर्ग रखने की आवशकता है भारत जैसा यहां पर लाक करोड के गोटाले गोटाले हो जाते हैं वहाँ पे 200 करोड उस नहीं है जैसे उंट के मुझे जीरा तो 200 करोड रुपे की संपत्ती भारत को अपने पास हखनी पड़ती नियु आदिकार प्राप्त होता है कि सरकारी प्रतिबूती के बदले एक निश्यत मात्रा में मुझद्राइज जारी कर सकती है तीक है जी और किसी अधिक्ता के बदले में स्वण क्छादी रखनी पड़ती है यानि कि अगर उसको ज्यादा रखना है तो सौना और चांदी रखनी पड़ेगी तो इस तरीके की चीजों को बोलते हैं हम नियत प्रत्याई प्रडाली यानि नियत प्रत्याई प्रडाली में क्या होता है इस सिस्टम में क्या होता है कि अगर जो भी हमारी सरकारी प्रतिबूति के बेस पर आपने मान लीजे च्छाप दिये 25 करोड और अगर आपको इस से ज्यादा च्छापने यानि कि सरकारी प्रतिबूति का मतला गौर्रमंट गारंटी दे रही है उसमें किसी तरीके का कुछ रिजर्व रखना नहीं पड़ता लेकिन उसके बाद अगर अरबिय की हम बात कर रहे हैं तो कुछ पॉइंट से आप दिमाग में जरूर रखिएगा सबसे पहले भारत में सभी सिख्के और एक रुपे का नोट भारत सरकार का विक्तमंत्रा ले जारी करता है और से सभी करेंसी नोट भारत दे रिजर्व जारी करता है एक बार कुश् पॉर्फी प्रति भॉष्री साम जर और पूर्रय करने का राधि बहारत सरकार का पूर्फ से स्वामित वाली अनुसुचित एकी मिनी रत्म कंपणी एकी स्टिड़ी में आती है अब इसी की एक साय कंपणी है साय कंपणी है इंडिया सिक्योरिटी प्रेस नासिक में वहां पे पासपोर्ट, वीजा, डांक टिकेट, पोस्कार्ड, अंतरदीसी, लिफाफे, स्टांप पेपर, किसान विकास पत्र आधिजारी करते हैं भारत में चार्ट टकसाल है मलब जहां पे सिक्तों के डलाए होती है मुंबई, हैदरावाद, कॉलकता और नौइडा में इसके अलाबा भारत में दो नूट प्रेसे नासिक, देवास और मैसूरी और सवलोनी में तो दोस्तों बेसिकली आपको यह याद रखना है कि भारत में नूट जारी करने की विवस्ता क्या है इस वीडियो के माध्यम से मैंने आपको पुरी तरी के समझानी कोसेस की इस वीडियो में इतना ही ठाइटी है